Wazir-e-Azam का Baap hai Sabka, उसका फर्ज है कि वो हर शख्स के दुख और दर्द को देख सके। प्रधानमंत्री का काम सिर्फ राम मंदिर का है क्या? राम सिर्फ हिंदुओं का नहीं है, राम विश्व का राम है। इन्होंने इंसान को तोड़ने की कोशिश की है, जोड़ने की कोशिश नहीं की है। आज भी इस इलेक्शन में नफरतों को फैलाया जा रहा है। वतन को अगर जिंदा रखना है, वाइब्रेंट रखना है, तो सब धर्मों की इज्जत करनी है। प्रधानमंत्री का काम सिर्फ राम मंदिर का है क्या? राम तो सबका है। मैं तो बार बार ये कहता हूं, राम सिर्फ हिंदुओं का नहीं है, राम विश्व का राम है। अगर वो विश्व का राम है तो वो सबका है। ये क्या है? इन्होंने ठेका ले रखा है। इलेक्शन के वक्त में इनको भगवान भी याद आ जाता है, उसके पहले तो इनको भगवान याद ही नहीं आता है। मैं इनसे पूछता हूं, इन्हें पार्लियामेंट बनाई, नई पार्लियामेंट बनाई ना, तो उसमें पूजा किसकी की?
लेकिन दिन में
सिर्फ एक धर्म की? क्या दूसरे धर्म यहां नहीं है? क्या उनको नहीं बना सकते थे कि वो भी इसकी सेंट, इसका वो, उस चीज में पूजा करे? नहीं, वो नहीं हुआ। हमारी प्रेसिडेंट दलित है, उसको नहीं बुलाया गया, जबकि वो सबसे बड़ी है हिंदुस्तान की। इस, उसको बुलाना चाहिए था, उसे इनॉग्रेट कराना चाहिए था, नहीं किया।
उसके ऊपर ओहदा ही नहीं।
और फिर ये भी देखिए, पार्लियामेंट में सेंट्रल हॉल नहीं है जो पिछली पार्लियामेंट में था, जहां हम लोग सब मिलते थे। वो क्यों ना ऑपोजिशन क्यों हो, आपस में बैठ के बात करते थे, आपस में गिले शिकवे करते थे, मगर वो भी खत्म। तो क्या किया इन्होंने? हर तरफ से इन्होंने इंसान को तोड़ने की कोशिश की है, जोड़ने की कोशिश नहीं की है। आज भी इस इलेक्शन में नफरतों को फैलाया जा रहा है।
शायद इसीलिए
कब इस नफरत को ये खत्म करेंगे?
शायद इसीलिए ऑफिशियली बीजेपी राजौरी अनंतनाग वगैरह से विड्रॉ कर रही है।
मुझे नहीं पता कि ड्रॉ कर रही या नहीं, वो तो उनका अपना मामला है, मैं नहीं उसके बारे में कुछ कहूंगा, वो तो इनका करना है। मगर वतन को अगर जिंदा रखना है, वाइब्रेंट रखना है, तो सब धर्मों की इज्जत करनी है। जब तक ये नहीं समझेंगे यूनिटी इन डाइवर्सिटी, हिंदुस्तान बहुत मुख्तलिफ हर जगह है। कश्मीर में बार बार कहता हूं, कश्मीर का और तमिलनाडु का क्या है? हमारा मौसम देखिए, उनका मौसम देखिए, उनका कल्चर देखिए, हमारा कल्चर देखिए, हमारे फूड हैबिट्स देखिए, उनके फूड हैबिट्स देखिए, उनके कपड़े देखिए क्या पहनते हैं, हमारे कपड़े देखिए हम क्या पहनते हैं। हमारे यहां टेम्परेचर माइनस फाइव हो जाता है श्रीनगर में, बल्कि द्रास वगैरह में तो माइनस थर्टी भी हो जाता है। क्या वहां होता है उनके यहां? उनके यहां तो माइनस थर्टी प्लस थर्टी से कभी नीचे ही नहीं आता।
तो ये मुल्क जो है ये डाइवर्स है।
कंपोजिट।
इसको अगर हमने इतना रखना है तो हमने सबकी इज्जत करनी है, सब इलाकों, सब मजहबों से मोहब्बत करनी है। एक ही मजहब से मोहब्बत नहीं कर सकते हैं। और Wazir-e-Azam का Baap hai Sabka, वो क्यों ना बीजेपी से आया हो, मगर उसका फर्ज है कि वो हर शख्स के दुख और दर्द को देख सके, हर धर्म को वो आगे ले सके, वो उसका काम है। नफरत काम बढ़ाने का काम नहीं है, तोड़ने का काम नहीं है। भारत बनेगा तब मजबूत बनेगा जब सबकी इज्जत होगी और सब आगे बढ़ेंगे। ये जरूरी है।
If you like this video, then like, share and subscribe to ET Now.